नमस्कार दोस्तों, मैं वैद्य सोनवीर सिंह अपने चैनल VAIDH KING में आप सभी का फिर से स्वागत करता हूं। दोस्तों, नाभि का हटना, नाभि का खिसकना कैसे ठीक करते हैं समझें। किसी किसी को होता है कि हमारी नाभि या नले फंसे हुए हैं या इधर उधर को हटी हुई है नाभि। दोस्तों, ये जो शख्स है इसकी न तो नाभि हटी हुई है ना इसके नले पके हुए हैं। इसके पेट में वायु जो है अपना जगह बना रखी है और वो निकलती नहीं है। क्या है कि पेट में हल्की सी चुभन और आंतों में इन्फेक्शन और जो खाना है वो पच नहीं पा रहा है और इसी कारण से इनका शरीर दिन ब दिन कमज़ोर, दुबला पतला होता जा रहा है। और दोस्तों, इनकी नब्ज देखी और इनका जो धरन चेक करने का हमारा तरीका है उससे चेक किया तो हमें देखने में पाया कि इनके न तो धरन है, ना ही नाभि हटी हुई है, ना ही इनके नले पके हुए हैं, ना ही भरे हुए हैं, जो भी आप समझते हो। तो दोस्तों, ऐसे शख्स कई जगह जाते हैं, नाभि किसी को नॉलेज होती है, नाभि देखने की नहीं होती, पर वो नाभि का जो भी प्रक्रिया होती है अपनी, उससे ठीक करने की कोशिश करते हैं। लेकिन जैसे अभी हम आपको दिखा रहे हैं वीडियो में कि जैसे जैसे इनको दबाया जा रहा है साइड में, पेट में या नाभि के बीच में, तो दबाने से भी दर्द हो रहा है। दर्द इसी वजह से इनके हो रहा है कि अंदर जो आंतों में, पेट के अंदर गैस का प्रभाव जो बना हुआ है, उसी से यदि इनके हल्का सा भी कोई टच करता है तो उसमें दुखन सी होती है। अब दोस्तों, इनको आयुर्वेदिक जो हम दवा बनाते हैं वो इनको देते हैं और दी है तो पहली खुराक से इनको काफ़ी आराम मिला है। दोस्तों, हर किसी का जो फोटो है या उनका जो वीडियो है हम नहीं बनाते, क्योंकि कुछ लोगों की शादी होने वाली हो या फिर कुछ बंदे इस मीडिया पर यानी सोशल मीडिया पर आना नहीं चाहते हैं, वीडियो में नहीं आना चाहते हैं, तो उनका वीडियो नहीं बनाते। इसीलिए हमने एक इमेज इनका लगा दिया है जिससे कि लोगों को पहचान ना हो कि ये बंदा कहाँ का है, कौन है। दोस्तों, आप देख सकते हैं वीडियो में कि ये सारे प्रक्रिया जो होते हैं नाभि को ठीक करने के, वो सब वैसे तो हमने नब्ज देख के ही बता दिया था, लेकिन फिर भी ये नहीं माने, एक बार चेक कर लो, तो हमने चेक करके भी देखा तो कोई दिक्कत नहीं है, नाभि अपनी जगह पर है, नले वले की कोई समस्या नहीं है। इसे हल्की IBS भी बोल सकते हैं। ये इन्फेक्शन IBS की जो लक्षण होते हैं उनको भी दर्शाता है। या दोस्तों, आप परहेज से रहोगे, खान पीन ठीक रखोगे तो ये रोग वैसे ही ठीक रहता है। यदि आप खान पीन बिगाड़ोगे, खान पीन अपना तले बने या ज़्यादा गरिष्ठ भोजन खाओगे तो ये दिक्कत बनी रहती है। और दोस्तों, ऐसी समस्या यदि किसी को है कहीं भी, तो दोस्तों एक बार हमारे पास ज़रूर आना पड़ेगा आपको, और एक बार में ही हम आपकी समस्या को देख करके आपको कोई व्यायाम बताएंगे, एक्सरसाइज बताएंगे, और आयुर्वेदिक तरीके से हमारे पास जो औषधियों से बना जो चूर्ण होता है, पाउडर होता है, उसकी खुराक बना के देते हैं, जो कि बंदा खाते ही पहली खुराक से ही आराम मिलता है और महीने पंद्रह दिन में ठीक हो जाता है। और दोस्तों, इस रोग में क्या होता है कि धीरे धीरे धातु भी पेशाब के रास्ते जाने लगती है और जो रस होता है वो नहीं बनता है। लीवर बॉयल जूस नहीं छोड़ता, क्योंकि उसमें भी इन्फेक्शन, स्वेलिंग आ जाती है। और जो आंतें होती हैं, आंतें भी इस रोग में सही तरीके से काम नहीं करती और वो भी अंदर किसी तरीके से जख्म टाइप में या फिर स्वेलिंग उनमें बनी रहती है। तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें व शेयर करें। तो सभी साथ में बोलेंगे ओम नमः शिवाय, जय श्री श्याम।